हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज मैं आपको बताने वाला हूं एप्पल साइडर विनेगर से weight loss कैसे किया जाए। weight loss के लिए apple cider vinegar एक बहुत ही पावरफुल होम रेमेडी है और यही वजह है कि दिन ब दिन इसकी जो पॉपुलैरिटी है वो बढ़ती जा रही है। लेकिन जब बात आती है apple cider vinegar से आपका weight loss करने की, तो इसको सही तरीके से इस्तेमाल करना और सही समय पर इस्तेमाल करना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। जहाँ कुछ लोग हैं जो कहते हैं कि आपको सुबह में इस्तेमाल करना चाहिए apple cider vinegar, तो आपको maximum weight loss मिलेगा। वहीं कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कहते हैं कि रात में इसका यूज़ करना ज़्यादा अच्छा होता है। तो आज इस वीडियो में मैं इन सभी कन्फ्यूजन्स को दूर करने वाला हूं और आपको बताने वाला हूं सही तरीका apple cider vinegar को इस्तेमाल करने का, अगर आप चाहते हैं कि आप अपना weight loss maximum potential के साथ कर सकें। और इसी के साथ साथ मैं इसको इस्तेमाल करने का सही समय यानी सही टाइम भी आपको बताऊंगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं अपना weight loss करने के लिए और apple cider vinegar को यूज़ करने के लिए, तो इस वीडियो में हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों, apple cider vinegar एक ऐसी चीज़ है जो बहुत सारी हेल्थ कंडीशंस में इस्तेमाल की जाती है, चाहे वो आपका weight loss हो, चाहे डायबिटीज़ हो, चाहे एक्जिमा की प्रॉब्लम हो, चाहे स्किन केयर एक्नी हो, या फिर आपके हेयर केयर हो। बहुत सारे लोग अलग-अलग तरह की प्रॉब्लम्स के लिए apple cider vinegar को यूज़ करते हैं। और एक्सपर्ट्स जो हैं उनकी अगर राय की बात की जाए तो उनकी राय के हिसाब से अलग-अलग समय पे अलग-अलग तरह से इस्तेमाल करने से आपको apple cider vinegar के अलग-अलग रिजल्ट्स मिलते हैं। यानी जो टाइम होता है apple cider vinegar को यूज़ करने का, वो डिपेंड करता है कि आपका अल्टीमेट गोल क्या है इसको इस्तेमाल करने के लिए। यूजुअली तीन टाइम्स हैं जो कि apple cider vinegar को यूज़ करने के लिए सजेस्ट किए जाते हैं। एक होता है नाइट टाइम यानी रात को सोते समय, एक होता है सुबह खाली पेट और एक होता है खाना खाने से पहले। देखिए, अगर आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है या आपका ब्लड शुगर बढ़ा रहता है तो उस केस में रात को सोते समय apple cider vinegar use करना बेस्ट माना जाता है, क्योंकि जब आप रात को सोते समय apple cider vinegar लेते हैं पानी के साथ तो उससे आपका ब्लड शुगर लो होने में मदद मिलती है। वहीं कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिनको रात को सोते समय नींद प्रॉपर नहीं आती है, तो उन लोगों के लिए भी apple cider vinegar रात में सोते समय इस्तेमाल करना बेस्ट माना जाता है। एक ग्लास गुनगुने पानी के अंदर एक चम्मच apple cider vinegar और एक चम्मच शहद मिलाकर लेने से आपको नींद अच्छी आती है। इसके अलावा अगर आपको इनडाइजेशन की प्रॉब्लम रहती है, पेट में जलन की शिकायत रहती है, आपको गैस ज़्यादा बनती है, ब्लोटीनेस यानी पेट में भारीपन, अफारा महसूस होता है, तो उस केस में आपको सुबह खाली पेट इसको लेना बेस्ट रहता है।
यानी अगर आप सुबह खाली पेट इसको लेंगे तो इस सभी प्रॉब्लम्स में आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। और जहाँ तक बात आती है weight loss की, तो weight loss के लिए भी रात के कंपैरिजन में सुबह खाली पेट apple cider vinegar लेना ज़्यादा अच्छा होता है, ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। लेकिन अगर आप एक्चुअल में apple cider vinegar को अपना weight loss करने के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए जो बेस्ट टाइम होता है वो होता है खाना खाने से पहले। जी हाँ, दोपहर को खाना खाने से आधा घंटे पहले और रात को खाना खाने से आधा घंटे पहले अगर आप apple cider vinegar को यूज़ करते हैं तो इससे आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिलेगा in terms of your weight loss. क्योंकि जब आप खाना खाने से पहले apple cider vinegar को लेते हैं तो उससे आपकी जो भूख होती है वो कम हो जाती है, आपको ज़्यादा फुलर फील होता है और आप ज़्यादा ओवर ईटिंग करने से बच जाते हैं। इसके साथ साथ जब आप खाना खाने से पहले apple cider vinegar को लेते हैं तो इससे आपके जो गैस्ट्रिक एम्प्टिंग टाइम है, यानी जो पेट में से खाना हमारा नीचे आंतों की तरफ जाता है, वो टाइम भी बढ़ जाता है। तो अब जब ज़्यादा देर तक पेट में हमारे खाना रहता है तो उसकी वजह से हमारी जो भूख है वो कम हो जाती है और दो मील्स के बीच में जो टाइम पीरियड है वो बढ़ जाता है। इसके साथ साथ ये भी पाया गया है रिसर्चेज में कि apple cider vinegar को खाना खाने से पहले लेने से आपका जो ब्लड ग्लूकोज होता है वो मैनेज होता है, आपकी जो खाने में से ग्लूकोज है, जो शुगर है, जो एब्जॉर्ब होती है ब्लड के अंदर, वो कम एब्जॉर्ब होती है। तो ये सभी फैक्टर मिलके आपको weight loss करने में काफ़ी मदद करते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिले apple cider vinegar का weight loss के लिए, तो उसके लिए मेरा सजेशन है कि आप इसको खाना खाने से पहले लें तो आपके लिए बेस्ट होगा। अब बात कर लेते हैं apple cider vinegar की डोज के बारे में, यानी weight loss के लिए कितनी डोज इसकी आपको लेना चाहिए और किस तरीके से इसको इस्तेमाल करना चाहिए। देखिए, apple cider vinegar जो है ये एक एसिड है, इसके अंदर पाया जाता है एसिटिक एसिड, जो कि इसको जितनी भी इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो प्रोवाइड करता है। तो एसिड होने की वजह से इसको इस्तेमाल करते समय बहुत ज़्यादा सावधान रहना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम इसको सावधानी से नहीं इस्तेमाल करेंगे तो ये एसिड बजाय फ़ायदे के हमें नुकसान भी पहुंचा सकता है। तो जब भी आप apple cider vinegar use करें, मेक श्योर कर लीजिए कि आप इसको डाइल्यूटेड फॉर्म में लें, यानी पानी में मिलाने के बाद ही लें। कभी भी बिना डाइल्यूट किए हुए apple cider vinegar को यूज़ करने की गलती नहीं करिए, क्योंकि उससे आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। इवन डाइल्यूट करने के बावजूद भी बहुत सारे लोगों को टीथ में, इनामिल में इरोजन की प्रॉब्लम आ जाती है, यानी उनके दांत ख़राब होने लगते हैं, दांत चौक जैसे हो जाते हैं। तो उस केस में अगर आपको इस तरह की दिक्कत लग रही है तो उस केस में आप कोशिश करिए कि आप स्ट्रॉ की मदद से, यानी पाइप की मदद से apple cider vinegar को पीजिए। डायरेक्टली अगर आप ग्लास से भी इसको पीते हैं तो उसके बाद मेक श्योर करें कि आप अच्छे से कुल्ला कर लीजिए, ताकि apple cider vinegar के जो रेसिड्यूज़ हैं वो आपके दांतों में लगे ना रह जाएं और आपके दांतों को कोई प्रॉब्लम नहीं आए। इसके साथ साथ ये भी ध्यान रखिए कि apple cider vinegar को एक दिन में दो तीन बार से ज़्यादा आपको नहीं लेना है, क्योंकि इसकी ओवरडोज करने से आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। आपको एसिडिटी या पेट में जलन की शिकायत या फिर अल्सर की शिकायत हो सकती है या फिर आपको एसिडोसिस की शिकायत भी हो सकती है। तो इसको इस्तेमाल करने के लिए आपको लेना चाहिए एक ग्लास हल्का गुनगुना पानी और उस एक ग्लास गुनगुने पानी के अंदर आपको मिलाना है एक tablespoon apple cider vinegar और इसको आपको जिस भी समय आपका बेटर आपको सूट करता है, यानी मैंने आपको तीन समय बताए हैं इसको यूज़ करने के, नाश्ता करने से पहले सुबह खाली पेट या फिर खाना खाने से पहले या फिर रात को सोते समय, तो आपकी सर्कमस्टांसेस के हिसाब से जो भी बेस्ट पॉसिबल टाइम आपको लगता है उस टाइम आप इसको एक ग्लास गुनगुने पानी में एक टेबल स्पून मिलाकर ले सकते हैं और ये आपके लिए बेस्ट रहेगा weight loss के पर्पज़ से। इसके अलावा आप अपनी सैलड्स के ऊपर भी इसको एज अ ड्रेसिंग मिलाकर ले सकते हैं और उससे भी आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा। देखिए, apple cider vinegar कोई मैजिक रेमेडी नहीं है और आप ये मत एक्सपेक्ट करिए कि सिर्फ apple cider vinegar को लेने भर से ही आपके सारे काम हो जाएंगे और आप एकदम से आठ दस किलो वज़न लूज़ कर लेंगे। Apple cider vinegar से अगर आप मैक्सिमम बेनिफिट लेना चाहते हैं तो अपनी डाइट और लाइफस्टाइल को भी मॉडिफाई करिए। अपनी डाइट में से कार्बोहाइड्रेट्स को कम करिए, अपनी डाइट में से फैट्स को कम करिए, वेजिटेबल डाइट को अपनाइए, एक्सरसाइज करिए और उसके बाद आप देखिए कि आपको apple cider vinegar से कितने ज़बरदस्त और कितने फास्ट रिजल्ट्स मिलते हैं। मोस्टली लोग क्या गलती करते हैं कि वो apple cider vinegar तो लेते हैं weight loss के लिए, लेकिन उसके साथ बाकी चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी गलती है और इस वजह से काफ़ी लोगों को apple cider vinegar use करने के बावजूद भी निराशा का सामना करना पड़ता है। तो हमेशा मेक श्योर करें कि लाइफस्टाइल मैनेजमेंट और एक्सरसाइज और डाइट प्रॉपर लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। चाहे आप weight loss के लिए कुछ भी करें, ये तीन बेसिक चीज़ें आप अवॉइड नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपने जाना apple cider vinegar को यूज़ करने का सही तरीका और उससे मैक्सिमम बेनिफिट अपने weight loss के लिए आपको कैसे लेना है उसके बारे में। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे एक बड़ा सा लाइक दीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आने वाले समय में भी आप सभी वीडियोस टाइम रहते देख सकें। अगर इस टॉपिक से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी इस टाइम आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं, इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। Tata, bye bye and stay healthy Hamesha.